आज जिस प्लांट के बारे में बात करने वाले हैं, ये प्लांट ना सिर्फ इंडोर में मौजूद पोल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब करता है, एयर को प्यूरिफाई करता है, बल्कि सजावट में ये दुनिया भर में ऑफिसेस की फर्स्ट चॉइस होता है।
नमस्कार, मैं हूं Anita Dinesh, आप देख रहे हैं gardening aesthetics. Gardening aesthetics में आज बात करेंगे एक बेहतरीन indoor plant के बारे में जो कि अंदर घर के बहुत कम रोशनी में ज़्यादा दिनों तक अच्छा बना रहता है, यानी कि अंदर आप इसको 15-20 दिनों तक लगातार रख सकते हैं। उसके बाद आपको इसको 2-4 दिनों के लिए बाहर माइल्ड सनलाइट एक्सपोजर में रखना होता है। और ख़ास करके ये प्लांट उन बैल्कनीज के लिए बहुत अच्छा है जहाँ पर बहुत तेज धूप नहीं आती है, यानी कि 3 से 4 घंटे की धूप आती है। जो नॉर्थ फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है, उन बैल्कनीज के लिए ये बहुत अच्छा प्लांट है। और ये इतना लश ग्रीन प्लांट है कि ये एकदम से आपके इंडोर्स में ग्रीनरी ऐड कर देता है। इसकी लीव्स का जो विन्यास होता है वो बहुत ही खूबसूरत होता है और इसकी जो लीव्स होती हैं वो बहुत ही वैक्सी और शाइनी होती हैं, जिसकी वजह से इस प्लांट को आपको अंदर रखने के बाद बहुत ज़्यादा इसकी झाड़ पोंछ नहीं करनी पड़ती है और ये शाइनी चमकता रहता है। इस प्लांट को आप बॉन्साई के फॉर्म में लगा सकते हैं, आप बड़े प्लांट के तौर पे लगा सकते हैं और साथ ही साथ आप इसको मॉसपोल के सहारे भी लगा सकते हैं और तमाम तरह से क्रिएटिवली इसको आप लगा सकते हैं। ये प्लांट आपको आसानी से किसी भी नर्सरी में आराम से मिल जाएगा।
दुनिया भर में तमाम ऑफिसेज, कॉरपोरेट प्रीमाइजेज में इंडोर्स में लगाए जाने के लिए शफलर, schefflera या फिर अम्ब्रेला प्लांट को काफ़ी पसंद किया जाता है। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये कम लाइट में भी अच्छे से मेंटेन रहता है और इसकी जो पत्तियां होती हैं वो 7 और 9 के विन्यास में पाई जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा विजुअली अपीलिंग होती हैं। इनकी बहुत सारी वैरायटीज़ अवेलेबल हैं, वेरीगेटेड, नॉन वेरीगेटेड, छोटी पत्तियों वाली, बड़ी पत्तियों वाली, मॉस स्टिक पे लगाई जाने वाली कई वैरायटीज़ हैं। इस प्लांट को यूं तो ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट की ज़रूरत होती है और 4-5 घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट इसके लिए काफ़ी होती है। उससे कम लाइट वाले आउटडोर्स में भी आप इसको रख सकते हैं, यानी कि आपकी उन एरियाज़ में, उन बैल्कनीज में जहाँ लाइट कम आती है, वहाँ पे भी अगर आप इसको लगाते हैं, इसका थोड़ी सी केयर करते हैं तो ये प्लांट काफ़ी लंबे समय तक मेंटेन रहता है। और अब बात कर लेते हैं वाटरिंग की। ये एक ऐसा प्लांट है जिसको मॉडरेट वाटरिंग पसंद है, यानी कि आपको बहुत पानी नहीं देना है। ऊपर की जब 2.5 इंच की मिट्टी सूख जाए तब आप इसमें पानी डालिए, लगातार पानी मत डालिए। बारिश के दिनों में लगातार हो रही बरसात में ये ध्यान रखिए कि इसके पॉट में पानी रुके नहीं। अगर पानी ड्रेन होता रहेगा तो इसे कोई समस्या नहीं होगी, पर सर्दियों के दिनों में आप इसमें कम पानी डालेंगे, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो सर्दियों में इस प्लांट का डोरमेंसी का फेज़ होता है तो इस प्लांट के ज़्यादा वाटरिंग की वजह से ख़राब होने के चांसेस होते हैं। जहाँ तक सॉइल की बात है, इस प्लांट के लिए जो सॉइल बनाएंगे वो ऑर्गेनिक मैटर में रिच होनी चाहिए, वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए और थोड़े से अगर आप उसमें ग्रिट्स यूज़ कर लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। उससे इस प्लांट में की रूट्स में एरेशन बढ़िया रहेगा और इस प्लांट की ग्रोथ भी बढ़िया होगी। तो इसलिए सामान्य मिट्टी हो, नॉर्मल garden soil, थोड़ा सा 20 से 25% तक कोर्स सैंड, अच्छा ऑर्गेनिक मैन्योर, vermicompost भी हो सकता है, होम कंपोस्ट भी हो सकता है, काउडंग मैन्योर भी हो सकता है, लीफ मोल्ड भी हो सकता है। कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर जो आपके पास अवेलेबल है उसको मिक्स कीजिए। बहुत ज़्यादा कोकोपीट या बहुत ज़्यादा मॉस ग्रास वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस प्लांट के लिए उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। ये एक hardy easy to care plant है और ये काफ़ी सारे लोगों की शिकायत होती है कि हमारा प्लांट तो लंबे समय तक नहीं चल पा रहा है। तो मैं आपको बताऊंगी, गौर कीजिएगा, ये प्लांट कब ख़राब होता है, या तो बहुत गर्मियाँ पड़ रही हों या बहुत सर्दियाँ पड़ रही हों। तो गर्मियों में भी आपको ऐसा करना है कि इसे डायरेक्ट गर्म हवा से बचाना है और तेज धूप से बचाना है, क्योंकि इसकी पत्तियां तेज धूप में बर्न होने लगती हैं। इसलिए आप कोशिश करिए कि प्रेफरेबली आप इसको नॉर्थ में रखिए या फिर अगर आप और दिशाओं में रख रहे हैं तो ऐसी बालकनीज में, ऐसे एरिया में रखिए जहां पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती है, या फिर दीवार की साइड ऑपोजिट रखिए सन के, ताकि इस प्लांट की पत्तियों पर सीधी धूप ना पड़े और उनके मरने के चांसेस ना हों। ये प्लांट घर के अंदर लंबे समय तक फ्रेश बना रहता है और घर की सजावट में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस प्लांट की तमाम वैरायटीज़ आती हैं, खास करके छोटी वैरायटी आप ट्रे गार्डन्स में या फिर बॉन्साई की तरह भी डेवलप कर सकते हैं। और ये वेरीगेटेड, नॉन वेरीगेटेड दोनों वैरायटीज़ होती हैं जो देखने में काफ़ी सुंदर लगती हैं, एस्थेटिक लगती हैं और आपके डेकोर को इन्हेंस करेंगी, ज़्यादा खूबसूरत बनाएंगी। बहुत ज़्यादा जब गर्मियाँ पड़ रही हैं तो आपको हमेशा इस प्लांट को लू से बचाना है, तेज़ धूप से बचाना है। और जब बहुत ज़्यादा सर्दियाँ पड़ रही हैं तो आपको इस प्लांट को फ्रॉस्ट से बचाना ही होगा, क्योंकि अगर इस प्लांट के ऊपर सीधा पाला पड़ेगा तो ये प्लांट की पत्तियाँ खराब हो जाती हैं, इसकी पत्तियाँ शेड होने लगती हैं और पत्तियाँ पीली होने लगती हैं। इसलिए फ्रॉस्टी डेज में भी कोशिश ये करें कि इसके ऊपर टॉप कवर रहे, या फिर आपके पास अगर ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर टॉप कवर हो तो आप इस प्लांट को सिंपली एक महीने के लिए, जब 15 दिसंबर से 15 जनवरी तक का समय, जो हमारे यहाँ ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया वाले एरिया में फ्रॉस्ट का होता है, उस समय आप इसको अपने घर के अंदर ही रखे रहिए। उस समय आप इसको बिल्कुल भी बाहर मत निकालिए। फिर बाहर कब निकालेंगे आप? मौसम जब थोड़ा गर्म हो गया हो और इस प्लांट के ऊपर सर्दियों का असर ना हो। आपका प्लांट लंबा चलेगा, साल दर साल चलेगा। ये एक ऐसा प्लांट है जिसको बहुत बड़ी तादाद में फर्टिलाइज़र नहीं चाहिए। जब आप मिट्टी बनाते हैं तब आप इस प्लांट में कॉम्पोस्ट मिलाते ही मिलाते हैं। साल में चार बार इसमें एन पी के नाइनटीन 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 बहुत ही रेगुलेटेड क्वांटिटी में डाल सकते हैं। माइक्रोन्यूट्रिएंट भी चार से छः बार आप ऐड करें, उससे इसको पर्याप्त पोषक तत्व मिलते रहेंगे और इस प्लांट में इन्फेस्टेशन होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। ये प्लांट को आप सीड से भी प्रोपेगेट कर सकते हैं। इस प्लांट में बेरीज जैसे फ्रूट्स निकलते हैं जो कि एडिबल नहीं होते हैं और उनको ना आपको खाना चाहिए ना ही अपने पेट्स को खिलाना चाहिए, पर उनसे जो सीड्स बनते हैं उनसे इसके नए प्लांट आसानी से ग्रो किए जा सकते हैं। पर सबसे बढ़िया तरीका हमारे यहाँ इनकी कटिंग्स लगा करके इनको ग्रो करने का है और 10 सेंटीमीटर तक की जो स्टेम होती है वो बहुत ही बढ़िया कटिंग के रूप में ग्रो होती है। अभी बारिश के समय अच्छा समय है इनकी कटिंग्स को ग्रो करने का। आप इनकी कटिंग्स लगा करके इस प्लांट को डेवलप कर सकते हैं, नए प्लांट्स बना सकते हैं। schefflera plant यूँ तो बहुत लो लाइट में बहुत अच्छे से चलता है, पर जब बहुत कम लाइट होगी तो ये लगी होने लगता है। ऐसे में इसको मेंटेन करने का जो तरीका है ये है कि टाइम टू टाइम इसको थोड़ी सी लाइट प्रोवाइड कर दें और फिर इसको टॉप प्रून करते रहें ताकि ये प्लांट थिक और बुशी बना रहे। अब बात कर लेते हैं लास्ट में इन्फेस्टेशन की। ये प्लांट में वैसे तो इन्फेस्टेशन नहीं होगा अगर आप इसको रेगुलरली पत्तियां वॉश करते रहें, स्टेम वॉश करते रहें और इसके साथ ही इसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट अच्छी तादाद में ऐड करते रहें। पर फिर भी अगर आपने इसे कुछ ऐसे प्लांट्स के बगल में रख दिया जिसमें इन्फेस्टेशन प्रोन जो प्लांट होते हैं, खास करके जैसे हाइबिस्कस या कुछ इस तरह के प्लांट जिनमें मिलीबग्स वगैरह का अटैक होता है, तो वो मिलीबग्स इस पे भी अटैक कर सकते हैं। इसलिए पहली बात तो इनको इस तरह के प्लांट्स के संग मत रखिए और जब भी आपको जैसे ही शुरुआत दिखे तुरंत उनको हाथ से रिमूव कर देना बेस्ट ऑप्शन होता है, क्योंकि जो केमिकल्स पड़ते हैं वो पॉइजनस होते हैं, वो आपकी आंखों के लिए, आपके लंग्स के लिए भी अच्छे नहीं होते हैं। ये पेस्टिसाइड यूज़ करने के मैं बिल्कुल खिलाफ होती हूँ और मैं नहीं यूज़ करती हूँ, पर मेरा ये विश्वास है कि दो चीज़ें अगर आप करते रहेंगे, एक तो माइक्रोन्यूट्रिएंट लगातार टाइम टू टाइम ऐड करते रहिए ताकि प्लांट बहुत हेल्दी रहे और उस पर कोई भी डिजीज भी इन्फेस्टेशन का उस पर असर ना हो सके, और दूसरी चीज़ प्लांट को time to time sunny days में उसको अच्छे से वॉश कर देना हमेशा अच्छा होता है, क्योंकि उससे आपका प्लांट ज़्यादा साफ सुथरा हो जाता है और उस पर स्पाइडर माइट्स और तरह तरह के जो माइट्स अटैक करते हैं वो नहीं कर पाते हैं।
अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। वीडियो अगर पसंद आते हैं तो उनको लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि लाइक करने से वीडियोस की रीच बढ़ती है, वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचते हैं। आपके रिलेटिव्स गार्डनिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो आप मेरे इस वीडियो के लिंक को उनको फॉरवर्ड कर सकते हैं। Thank you very much.